हलो दोस्तो नमस्कार आजम जी आइस चैनल इनका बेट निकालना बताएंगे किस तरह से निकालते हैं यह एक ग्राफ है जो कि आप देख रहे हैं ठीक है यह इसका ओपनिंग साइज है कितना है 25 25 में ज़र से और 25 तर से कि यह 20 अंदर अंदर इसका 25 वह 25 है इसका जो बायर है वो 3 mm का है या इसको टैन के अची बाल सकते हैं इसकी जो लंबा ही है लेंद है 1.5 मीटर है और जो चोड़ा ही है इसकी बेड़ वो 1 मीटर है यह अपना हो गया अब अपने गेरिया हमारा यह दिखा रखा है यहां पर 25-25 का और बायर बायर थिकने ऐसे इसमें 3 में अब फॉर्मॐल लगाएंगे हम यहां पर ओपनिग एरिया के लिए हो गहां फॉर्मॐला यह जितने फी ओपनिग एरिया होगे ना यहां पर 25 वैपचेश का ऐसे लिए फॉर्मॐल लगेगा यहां पर थे बाइर डाया कोवल स्क्वार इन्टू विड्थ इन्टू लेंथ ईन्टू अपॉंड तो लिए तो वाइर केतना 3 mm तो 3 mm कोवल स्क्वार इन्टू बेट कितनी बन मीटर बाइन नांटू लैंथ कितनी 1.5 meter upon 2 अब इसको हम calculation कर लेते हैं देखते हैं क्या माना आता है इसका तो ये 3 into 3 into 1 into 1.5 and divide ये आगे divide ये इसका बेटा आगया हमारा जो size दे रखका था ये अब इसका whole size हम कुछ बढ़ाई लेंगे माल लेंगे कुछ भी ये 50-50 माल लीजिया अब इसका whole size है 50-50 है अब 50-50 के लिए हम करते हैं इसका opening size हमारा 50 into 50 है इसके लिए formula लगाएंगे हम बायर डाया बायर डाया का whole square into bit into length upon 4 ठीक है अब बायर डाया बायर 3 mm का whole square into bit थे 1 meter into 1.5 ये meter नहीं लिखेंगे हम कि बन लिखेंगे हम लिखेंगे हम लिखेंगे upon 4 अब इसका हम calculation कर लेते हैं calculation 3.3 into 1 into 1.5 divide 4 तो ये आगा 3.375 इसका बेट निकला है पचास पचास का opening का ठीक है अब हमें निकालना है opening ये है 75 into 75 इसका formula लगेगा आपका ये बायरडाया कहूल स्क्वेर इन्टू विर्थ इन्टू लंभाई अपॉन 6 लंबा ही चोड़ाई सेम है सेम ही रख लो आप जो भी होगी उससाब से रख सकते हैं ये बायरडाया 3 है 3 होल स्क्वेर इन्टू 1 इन्टू 1.5 डिवाइट 6 अब इसका calculation कर लेते हैं इसका बेटा 2.25 केजी ठीक है अब ऐसी कुछ साइज और बच होएं उनका ही बता देते हैं आपको अब है हमारा अब जो साइज हो है ओपनिंग साइज लेंगे हम ये इसका ओपनिंग साइज है हंड्रेड वाई हंड्रेड हंड्रेड वाई हंड्रेड का हो गया इसका इसका बायर डायमेटर का होल स्क्वाइर इसका इन्टु विर्थ न्टु लेंथ दिवाईड तू इसका whole square हो गया into 1 into 1.5 divide 2 into 0.25 calculation कर लेगा है divide 2 into 1.68 kg या या so by so का जो मारा GI channel fancy होता है opening area अब हम एक और ले लेंगे opening area ये है हमारा 100 by 50 इसका है by a dia whole square into width into length upon 2 into 0.37 इसको पॉर्मले में रख दो जैसे जैसे मांग रहा है है ये पॉर्मले में रख दो अब इसका हम क्याल्कुलेशन कर लेते हैं अब पॉर्मले में, फोरिशन का, अब इसका च्च्च कहएं अब वालख आओ . इसका बीच आगर इसका बीचा में आगर Sumody निए आगा है इसका दो पॉर्मले में फॉरोपीन्ट नाइन जी दए इसके आगा अजомन क्या पॉर्मलेशन के सा क्या है पच्चिस इंटो पचास ठीक है अब इसके लिए फॉर्मला रखेंगे हैं बाइर डाया का होल स्क्वेर एंटो वेर्थ एंटो लेंथ अपन टो इंटो पॉइंटो पॉइंटो पॉइंट कर लेते हैं मान रुख एंटो फॉइंटो बाइब बाइब आपन टू इंटो जीरो पॉइंट इवन फइंप आप इसका हम कर लेते हम यह आ गया हमारा 5.06 kg तो इस तरह से किसी भी साइज का इसमें जो अपनी साइज है कर सकते है ठीक है अब इसमें हम कुछ अलग से करके देखेंगे मतलब उसका थीखने चेंज करेंगे तब बताएंगे कितना आएगा इसका जो थीखने इस लेंगे हम फोर आम ले ले लिए लिए बायर गेज का इसके लेंद बढ़ा देंगे 1.5 ती तो इसको 15 मीटर कर देंगे पंदरे मीटर इसको 10 मीटर कर देते हैं ठीक है वसे साफ सेक्स का मान निकाल कर देखते हैं एक बार यह फोर्मूला तो पता हिए आपको सबको बायर डाय स्क्वेर इंटु विर्थ इंटु लंबाई अपॉन टू अब इसका मान अग दो बायर डाय का मान कितना है फोर है मैं आपको आपको झाल झाल